इन इस क्लास में अपने कुछ वॉल्यूम्स कैलकुलेट कर देते हैं, कुछ स्टैंडर्ड वॉल्यूम्स कैलकुलेट करना सिखा देता हूँ। तो सबसे पहला जो चीज़ है वो है volume of a cone. Volume of a cone देखते हैं, ठीक है। सो इमेजिन कि there's a cone like this and इसका कुछ बेस है, ये बेस हो गया इसका। ऑलराइट, एक सेकंड मैं इसको ज़रा सेट कर दूं। ऑलराइट नाउ तो ये कोई ये कोन है जिसका इसका वॉल्यूम कैलकुलेट करना है मुझे। एंड ओके, तो this is the this is our cone जिसका जो रेडियस है, radius is let's say capital R, इसका रेडियस ले लेते हैं कैपिटल आर, ठीक है। एंड इसका जो टोटल हाइट है उसको ले लेते हैं कैपिटल एच, ठीक है। इसका टोटल हाइट ले लेते हैं कैपिटल एच। तो इसका वॉल्यूम कैलकुलेट करना है, तो इसको कैसे तोड़ सकते हैं, तो इसको हम लोग है ना will break this into smaller discs, ठीक है। तो हम लोग डिस्क एलिमेंट लेने वाले, ओके। तो डिस्क का एलिमेंट क्या इमेजिन कर सकते हो कि बहुत सारे डिस्क्स है, there are infinite discs, very thin discs, and each of the discs have different radii. तो एक के ऊपर एक स्टैक करोगे तो यूल गेट अ कोन, है ना। तो उसी तरह से हम लोग ऐसा एक इसको डिस्क एलिमेंट यूज करेंगे, ओके। एंड uh, इसका जो थिकनेस रहेगा, एक सेकंड, इसका जो थिकनेस रहेगा ऐसे इस तरह से। I hope you understood this कि ये क्या है कि एक डिस्क एलिमेंट है, इसका ऐसे छोटे छोटे डिस्क, बहुत सारे डिस्क को हम लोग स्टैक करेंगे एक के ऊपर एक, तो हमें ये मिल जाएगा, क्या बोलते हैं, पूरा कोन बन जाएगा, ठीक है। नाउ इसको अगर मैं आ, इसका पोजीशन बोलूं फ्रॉम द एपेक्स, तो एपेक्स से इसका पोजीशन मैं ले लेता हूँ वाई, ओके, इसका पोजीशन ले लेता हूँ, let's call this Y, okay. And इसका जो रेडियस है, इसका जो रेडियस है उसको ले लेता हूँ आर, ठीक है। इसका रेडियस जो है, ये जो छोटा सा डिस्क एलिमेंट है उसका रेडियस आर ले लेता हूँ। एंड वेरी इंपॉर्टेंट कि इसका जो थिकनेस है, the thickness of this element, इसका इस एलिमेंट का जो थिकनेस है उसको मैं ले लेता हूँ डी आर, ठीक है। तो what do I, what do we have here, यहाँ पे एक डिस्क है, this is a disc element, disc element, ठीक है, जिसका रेडियस कितना है आर एंड थिकनेस कितना है dy, okay, radius r है एंड थिकनेस dy है, ऑलराइट। नाउ अब इसका, अब देखो अपने को इसका वॉल्यूम कैलकुलेट करना है, तो what is the volume of the element, let the volume of the element, volume of the element dV will be एक डिस्क एलिमेंट, डिस्क मतलब क्या होता है, सिलेंडर होता है, सिलेंडर का रेडियस कितना होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, तो पाई इंटू आर स्क्वायर मतलब small r square into h मतलब उसका थिकनेस कितना है, डी वाई है। आई एम सॉरी, मैंने यहाँ पे एक छोटा सा मिस्टेक कर दिया, ये डी आर नहीं, this is D Y, okay. The thickness Y दूरी पे जाके डी वाई थिकनेस का डिस्क लिया है, ओके। तो pi r square times D Y हो गया, ऑलराइट। नाउ तो टोटल वॉल्यूम कितना हो जाएगा, so the total volume, total volume would simply be sum, है ना, सम ऑफ ऑल वॉल्यूम्स, तो सम ऑफ ऑल वॉल्यूम्स मतलब V would be equal to simply integral dV. तो इंटीग्रल dV कर दे तो मतलब देखो क्या आ गया, integral pi r square dy. Now again you are faced with this problem. देखो ये इंटीग्रेशन में r square भी वेरिएबल, ये एक वेरिएबल है और ये भी वेरिएबल है, ये तो क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया, वो प्रॉब्लम नहीं। तो they are different variables, variable 1 variable 2। तो y के टर्म्स में और r के टर्म्स में किसी एक को कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो कन्वर्ट कैसे करें, तो कन्वर्ट करने के लिए देख सकते हो कि अगर तुम इसमें सिमिलर ट्रायंगल्स का लॉजिक लगाओ तो you can see that r by y is equal to capital R by H, ठीक है, r by y is equal to capital R by H. तो इधर से अपने को स्मॉल r क्या लिख सकते हैं, r by h times y, ठीक है। तो लेट्स सब्स्टिट्यूट that. तो when I substitute that I will get v is equal to integral pi r square के बदले क्या आ जाएगा, r square y square by h square into dy. All right, and, uh, इधर से देखो मैं क्या क्या कांस्टेंट सारे चीजों को बाहर निकाल लेता हूँ। Pi r square by h square, क्या बचेगा, integral y square d y. अब देखो y कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है, ठीक है, तो y अगर जीरो हो गया तो ये डिस्क इधर पहुँच जाएगा, अगर y zero हो गया तो डिस्क यहाँ पे पहुँच जाएगा, यहाँ पे this is for y is equal to zero. And जब y कैपिटल H हो जाएगा तो देखो डिस्क इधर पहुँच जाएगा, ये डिस्क हो जाएगा ना for y is equal to capital H। तो ऊपर से नीचे तक हम लोग को स्वीप करना है, तो y इसका लिमिट कहाँ से कहाँ होगा, it will be from 0 से h, ठीक है। नाउ तो इसको देखो क्या लिख सकता हूँ मैं, v is equal to pi r square h square, y square dy का इंटीग्रल क्या होगा, y cube by 3 from 0 to h. I can clearly see जब h put करोगे तो h cube हो जाएगा एंड 0 पुट करो तो 0 हो जाएगा, तो लोअर लिमिट वाला तो कैंसिल ही हो गया कंप्लीटली। तो finally and doing all the necessary calculations, you'll, uh, मतलब cancellations, you'll get 1 by 3 pi r square h. Okay, so that is the volume of a cone. I hope आपको समझ में आया होगा।
ओके, तो नेक्स्ट जो है, let's find the area of a sphere. Okay, तो the situation is कि you have a sphere. थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, सो bear with me, it this might seem overwhelming. Okay, तो इस तरह से एक स्फीयर है जिसका रेडियस जो है, इसका रेडियस आर ले लेते हैं, ठीक है, रेडियस इज आर. नाउ अब मैं एक चीज बता दूं कि ये जो होता है ना, ये, ये जो प्लेन होता है, इस स्फीयर के इस प्लेन को अपने इक्वेटर बोलते हैं। I guess तुमको मालूम है ये चीज। इस प्लेन को क्या बोलते हैं? इक्वेटर, इक्वेटोरियल प्लेन बोलते हैं, इक्वेटर, ठीक है, या इक्वेटोरियल प्लेन। ऑलराइट, नाउ इसको, इसको समझने के लिए ध्यान से सुनना जो कहना चाह रहा हूं मैं। इसको, इसका एलिमेंट्स कैसे लेंगे, how, what sort of elements will you select. तो शायद तुमने मतलब एक कोई फेस वॉश का एड आता है, उसमें देखा होगा वो लोग ऑरेंज कैसे पील करता है, वो ऑरेंज जैसा मतलब पील होता है, ऐसा स्पाइरल होके निकलता है बाहर। तो इमेजिन समथिंग लाइक दैट, बहुत सारे रिंग्स, ठीक है, मेनी रिंग्स टुगेदर, एंड वो रिंग्स ऑफ डिफरेंट रेडियाई, ठीक है। तो वैसे को हम लोग एक के ऊपर एक स्टैक करते रहेंगे एक सर्टन तरीके से, तो you will get a sphere. Okay, तो इधर देखो मैं कैसे एलिमेंट सिलेक्ट कर रहा हूं। ये ऐसा एलिमेंट सिलेक्ट किया। Okay, now this is a ring element, and ये जो रिंग एलिमेंट है, एक काम करता हूं मैं, draw it, free hand drawing ही करता हूं मैं। ये इसका जो एलिमेंट है वो कुछ इस तरह से रहेगा। ओके, चलो ठीक है, बन गया। ऑलराइट, एंड इसका अगर मैं पीछे की तरफ अगर मैं डॉटेड लाइन से बना तो एक सेकंड, इसमें थोड़ा ड्रॉ करना डिफिकल्ट है, जस्ट ठीक है, तो इस तरह से अपना रिंग एलिमेंट बना, ठीक है, ये अपना रिंग एलिमेंट है। तो इमेजिन कर सकते हो ऐसे रिंग्स, बहुत सारे अगर ऐसे रिंग्स है तो अलग-अलग रेडियस के, तो उसके ऊपर स्टैक करते जाओ तो you will get a sphere. Okay, now इसका जो एलिमेंट है, ध्यान से देखना इस चीज को, इसका ये जो रिंग एलिमेंट है इसका जो थिकनेस है वो एक सर्टन एंगल सबटेंड कर रहा है सेंटर पे, इस तरह से। I think I will use thicker line. Okay, now, uh, ये अभी देखो कि दिस पर्टिकुलर ये जो थिकनेस है, ये देख रहे हैं, ये थिकनेस, ये दूरी कितना रहेगा, this distance is going to be R, क्योंकि ये इसका रेडियस है आर, एंड, uh, इसका जो एंगल है, angle made with the equator, मैं ले लेता हूँ थीटा, ठीक है, angle made with the equator को ले लेता हूँ थीटा, एंड जो इसका जो एंगुलर थिकनेस है, एंगल का थिकनेस समझ में आ रहा है, वो डी थीटा ले लेता हूँ। I hope ये पार्ट समझ में आ गया होगा कि मैंने देखो उस वो जो स्ट्रिप लिया मैंने, एक जो रिंग एलिमेंट लिया है, this is our ring element, ठीक है, this is our ring element, and उस रिंग एलिमेंट का जो थिकनेस है, उस थिकनेस ने सेंटर पे कितना एंगल सबटेंड किया, डी थीटा, एंड उसका एंगुलर पोजीशन क्या है, theta. Now just imagine this thing, ठीक है, जो मैं अभी कह रहा हूं उसको सोचो क्या कर रहा हूं मैं। अगर थीटा जीरो हुआ, theta is equal to zero, मतलब देखो किधर आ जाएगा इक्वेटर, ठीक है। Theta is equal to, I just write it here properly, theta is equal to zero मतलब ये क्या हो गया, इक्वेटर। समझ रहे हो कि अगर थीटा को देखो जीरो कर दो तो वो रिंग एलिमेंट किधर पहुंच जाएगा, इक्वेटर पे पहुंच जाएगा। अगर theta is equal to plus pi by two कर दो, plus pi by two, plus pi by two मतलब पॉजिटिव नाइनटी, मतलब ऊपर की तरफ नाइनटी, तो कहां पे आ जाएगा, पोल पे, नॉर्थ पोल बोल सकता हूं, नॉर्थ पोल, ठीक है। And theta is equal to minus pi by two कर दूं तो देखो किधर आ जाएगा, साउथ पोल हो जाएगा, ठीक है, ये क्या होगा? For theta is equal to plus pi by two, this is for theta is equal to minus pi by two, and this is for theta is equal to zero. ठीक है, अब ध्यान से देखना कि इसका जो थिकनेस है, ये जो इसका जो थिकनेस है वो कितना हो जाएगा। Just look at this particular, ये जो मैंने ब्लू लाइन से किया है उसको देखो, मैं वापस रीड्रॉ कर रहा हूँ साइड में so that you get get an idea of what I am talking about. ये देखो, ये इस तरह से है। I am just going to exaggerate it a little तुमको समझाने के लिए, इतना थिक नहीं है ये चीज, ठीक है। तो ये है ना इसका। तो अब देखो इधर ये कितना एंगल है, what is this angle, this angle is d theta. ये एंगल कितना है, डी थीटा, एंड ये जो लेंथ है वो कितना है, आर। तो ऑफ कोर्स ये, ये कितना रहेगा, इसको अगर मैं, आ, इसका जो थिकनेस है that is going to be r d theta, let's call that dl. I won't jump any steps. तो देखो अब इधर से देखो मैं क्या लिख सकता हूँ, dl upon r would be d theta. तो देखो dl कितना हो गया, dl is equal to r d theta, ठीक है, dl is equal to r d theta. अब दूसरा चीज, ठीक है, अब दूसरा चीज, ये जो हमने एलिमेंट ड्रॉ किया है, ये जो दिस पर्टिकुलर रिंग एलिमेंट, उस रिंग एलिमेंट का कुछ तो रेडियस होगा ना, उस रिंग एलिमेंट का कुछ तो रेडियस होगा। तो, अ, जस्ट लुक एट दिस, मैंने पहले ही बताया कि ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, तो जस्ट बेयर विथ मी। तो इसको देखो, ये ट्रायंगल दिख रहा है, ये वाला, this one, I hope you understood this part, ये ओके। नाउ ये जो ट्रायंगल दिख रहा है, ये what is this point, what is this particular point, this is the center of that element, ठीक है, center of that element, okay. Now if you look at this triangle and ये जो ये जो पर्टिकुलर पार्ट है, I'm going to erase this backside part so that थोड़ा क्लैरिटी रहे जगह। ये जो पर्टिकुलर पार्ट है इसको मैं रेडियस ऑफ द एलिमेंट ले लेता हूँ, radius of the element. I will draw that triangle again so that you have a clear reference here. ये अपना ट्रायंगल है, दिस वन, ये जो, आ, उसके बाद ये अपना and एक सेकंड थोड़ा, okay, this is our, uh, let's say इसको मैं सेंटर, ये सेंटर ऑफ द स्फीयर हो गया ओ, एंड इसको मैं पॉइंट मान लेता हूँ P, centre of the element हो गया। Okay, so this is point O, this is our point P, and ये अपना क्या हुआ, this is our radius R and this is our radius of the sphere capital R, ठीक है। Now just for reference you can see that कि अगर ये जो लाइन है, ध्यान से देखना, अगर ये जो लाइन है, ये एंगल जो है, अगर ये थीटा है, अगर ये एंगल थीटा है तो देख सकते हो कि ये एंगल थीटा होगा, ठीक है, ऑल्टरनेट एंगल्स बोल सकते हैं। तो इधर से अपने को क्या मिल गया देखो, R is equal to capital R, sorry capital, एक काम करता हूँ, will write it properly, small r by capital R को क्या लिख सकता हूँ, कॉस थीटा, तो स्मॉल are को क्या लिख सकता हूँ, आर कॉस थीटा। तो ये अभी जो भी मैंने किया है, this is just ground work, अभी तक मैंने कुछ इंटरेक्ट, इंटर, इंटीग्रेशन कुछ नहीं किया मैंने यहाँ पे, ठीक है। तो what did we do, I am going to recap everything. मैंने इस पूरे स्फीयर को छोटे-छोटे रिंग्स में तोड़ा, रिंग एलिमेंट्स, ठीक है, एंड वो जिसको मैंने ग्रीन, uh, लाइन से मैंने डिनोट किया है। एंड हर जो, uh, एक सर्ट, एक सर्टन एक रैंडम सा एलिमेंट लिया जिसका एंगुलर पोजीशन थीटा है, जिसका एंगुलर पोजीशन थीटा है and angular width d theta है, उसका जो थिकनेस है वो सेंटर पे कितना एंगल सबटेंड कर रहा है, डी थीटा, ओके, जिसको मैंने ये in this using this particular diagram मैंने रिप्रेजेंट कर रखा है, ठीक है, दिस डायग्राम से मैंने रिप्रेजेंट किया। एंड उसका थिकनेस कितना है, डीएल, डीएल का वैल्यू कितना होगा, आर डी थीटा, ऑलराइट। अब उसके बाद, अ, जो उस रिंग एलिमेंट का जो रेडियस होगा, उस जो सर्कल, तो सर्कल का रेडियस कितना होगा वो हमने देखा कि it is capital R cos theta, alright. What is theta by the way? Theta is the angle with the equatorial plane, equatorial plane के रिस्पेक्ट में लिया, ऑलराइट। Now and हमने थीटा के भी, अ, ये देख लिए कि थीटा के इंपॉर्टेंस देख लिया। अगर थीटा जीरो हुआ तो इक्वेटोरियल प्लेन हो गया, अगर थीटा प्लस नाइन्टी हुआ तो नॉर्थ पोल हो गया, थीटा माइनस नाइन्टी हुआ तो साउथ पोल हो गया, ऑलराइट। नाउ अब I will draw the, uh, element again, this is our element, सॉरी, ये अपना एलिमेंट है, ठीक है, एंड इसका जो थिकनेस है, सॉरी, इसका जो थिकनेस है वो कितना लिया हमने, डीएल। इसका थिकनेस कितना लिया हमने, डीएल, एंड इसका जो रेडियस है, सॉरी अबाउट दैट, इसका जो रेडियस है वो हमने कितना लिया, capital R, sorry small R. इसका रेडियस कितना है, स्मॉल आर है। ओके, अब क्या करना है, तो इसका, इसका एरिया क्या रहेगा, what would be the area, just imagine this thing, ठीक है। This is something similar to, uh, uh, क्या बोलते हैं इसको, अ स्ट्रिप, या फिर what I can do here is I will draw better diagram here. मैं इसको क्या कर सकता हूं कि आई कैन कट दिस, ठीक है, I am cutting the element and spreading it. You remember that, I guess, cut and spread. When I cut and spread that element, what do I have? I have an element like this, ठीक है, एक रेक्टेंगुलर एलिमेंट मिलेगा जिसका, जिसका ये क्या बोलते हैं, length is 2 pi r, circumference length कितना है, 2 पाई आर, एंड इसका जो थिकनेस कितना है, इसका जो थिकनेस है वो कितना है, डीएल है। इसका थिकनेस कितना है, DL. Okay, now what is the area, इसका एरिया अगर मैं ले लूं डीए, तो what will be the area of this particular element? It is going to be dA is equal to 2 pi r times dl. Okay, now what I'll do is कि ये देखो, ये अपना dl हुआ एंड ये अपना स्मॉल r हुआ, दोनों का वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो, तो क्या आ जाएगा देखो, 2 pi into r cos theta into r d theta. कहने का मतलब dA कितना हुआ, 2 pi r square cos theta d theta. I guess इधर तक तो आपको क्लियर होगा। नाउ ये हमने किसका एलिमेंट, किसका एरिया निकाला, this is the area of that element. तो what is the total area, ये एरिया ऑफ द एलिमेंट हो गया।
ठीक है ना। तो total area would be A, it you know what I am going to do, it is simply integral dA, ठीक है। तो जब इंटीग्रल dA बोलूंगा तो you can see that clearly कि 2 pi r square is a constant, 2 constant, pi constant, capital R sphere का रेडियस कांस्टेंट, उसको बाहर निकाल लो, ठीक है। तो 2 pi r square constant integral cos theta d theta. अब वेरी इंपॉर्टेंट, इसका इंटीग्रेशन कहां से कहां करेंगे? तो हमें जो सबसे ऊपर का एलिमेंट है वो किधर है? प्लस पाई बाई टू। सबसे नीचे का एलिमेंट किधर है? Minus pi by two. Okay, तो हम लोग कहां से चालू करेंगे? फ्रॉम नीचे से लेके ऊपर तक खींच देंगे। तो इसका जो इंटीग्रेशन होगा it will be from minus pi by two to plus pi by two. Imagine करो माइनस पाई बाई टू करो तो ये एलिमेंट किधर आ गया? South pole. एक छोटा सा एक, एक डायनामिक ये इमेजिन करो, ये जो एलिमेंट है साउथ पोल से नॉर्थ पोल तक मूव कर रहा है, तो साउथ पोल से इक्वेटर मूव करते समय उसका रेडियस बढ़ता जा रहा है एंड इक्वेटर से नॉर्थ पोल मूव करते समय उसका रेडियस कम होता जा रहा है। तो we have sweep the complete surface of the sphere, ठीक है। तो माइनस पाई बाई टू से plus pi by two. I guess I don't have to show how to integrate this. Cos theta from minus pi by 2 to plus pi by 2 is 2. इसका वैल्यू 2 होता है। You can use the concept of graph also to imagine this thing. ठीक है, मैंने इसको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ इसका। तो area would simply be equal to 2 हो गया, इसका वैल्यू 2 हो गया, तो 2 into 2 4, 4 pi r square. Now this integration was quite simple, but the problem here was कि या इसका डिफिकल्ट पार्ट ये है कि इसका एलिमेंट सिलेक्शन एंड उसका जो बैकग्राउंड वर्क किया वो थोड़ा डिफिकल्ट था। Other than that the integration was pretty simple, it's just cos theta का इंटीग्रेशन था, ठीक है। तो I guess you have understood this. All right, now next जो है volume of a sphere, volume of a sphere. Alright, अब ये कैसे करें? तो अगेन क्या करते हैं, let's say this is our sphere, ठीक है, ये अपना स्फीयर है एंड uh, इसका जो रेडियस है, इसका जो रेडियस है वो है capital R. Now what I will do is, एक सेकंड, इसका रेडियस है कैपिटल आर, ठीक है। Now what I will do is कि मैं कंसेंट्रिक शेल्स यूज कर सकता हूं। What I will do is the element I am going to select is concentric shells. तो एक शेल, एक कंसेंट्रिक शेल एलिमेंट सिलेक्ट किया, ठीक है।
जिसका रेडियस जो है, अरे बाप रे सॉरी, इसका रेडियस ले लेता हूं आर, स्मॉल आर ले लेता हूं, एंड इसका जो थिकनेस है, इसका जो थिकनेस है उसको ले लेता हूं डी आर। ओके, तो ये एलिमेंट कैसा हुआ? This is a hollow shell element, ठीक है, हॉलो शेल। इमेजिन करो जैसे हमने डिस्क के लिए किया था ना, छोटे छोटे रिंग्स जोड़ के किया था, इसको थ्री डी में इमेजिन करो। हॉलो शेल्स, छोटे, अ, छोटे शेल के ऊपर एक और शेल लगाया, फिर एक और शेल लगाया। इमेजिन ऑनियंस, एक शेल के ऊपर, मतलब समझ रहे ना, उसके ऊपर layer by layer by layer by add करते जाओगे तो बड़ा हो जाएगा, ठीक है। नाउ इस पे अभी देखो, इसका भी, अ, हॉलो एलिमेंट शेल है। अब इसका जो एरिया क्या रहेगा, what is the surface area? इसका अगर मैं लिखूं सरफेस एरिया क्या रहेगा, surface area would be 4 pi r square and thickness कितना रहेगा, is simply D R. तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, अगर मैं डीवी नाम दे दूं इसको, वॉल्यूम वुड बी, ऐसा एक सेकंड, वॉल्यूम को लिख देता, वॉल्यूम क्या हो जाएगा, सरफेस एरिया इनटू थिकनेस। ये इसीलिए कर पा रहा हूं because this is very small, only then you can do this logic, ठीक है। Only valid, I can write this कि only valid, only valid for very small thickness, which is the case, क्योंकि इसका थिकनेस बहुत छोटा है, डी आर थिकनेस लिया है, ठीक है। तो इमेजिन करो, आ, आ, ये थोड़ा, आ, ये थोड़ा सा समझने में दिक्कत हो सकता है, जस्ट इमेजिन दिस थिंग। तुमने शायद बचपन में, आ, वो, आ, क्या बोलते हैं, रेड कलर के बॉल से खेला होगा जिसके अंदर खाली रहता है रबर का, तो कभी-कभी वो फट जाता है। तो अगर फट जाता है तो कभी-कभी हम लोग, मैं, हम लोग बचपन में ऐसे मस्ती में उसको अगर वो फट जाता है तो उसको कंप्लीटली ओपन कर देते थे। तो इमेजिन करो उसको कंप्लीटली तुमने ओपन कर दिया, तो उसको कंप्लीटली ओपन करके उसको बिछा दो, तो बिछा दोगे तो उसका कुछ सरफेस एरिया होगा एंड उसका कुछ थिकनेस भी है, तो उसका वॉल्यूम क्या होगा, that surface area into thickness. समझ में आ रहा है? तो उस बेसिस पे I can say that कि इसका जो वॉल्यूम है dV would be surface area into thickness. What is the surface area? 4 pi r square into thickness कितना है? Dr. ठीक है, तो what would be the total volume? This is volume of element. हाँ? तो टोटल वॉल्यूम कितना होगा? Therefore total volume V would simply be what? Integral dV. Integral dV में देखो 4 पाई कॉन कांस्टेंट है, बाहर आ गया, integral r square dr. अब बात आता है कि r square dr, r किधर से किधर वेरी करेगा। आई गेस अब तक तो तुमको समझ में आ गया होगा। सबसे छोटा स्फीयर के लिए r क्या होगा? 0, एंड सबसे बड़े स्फीयर के लिए r क्या होगा? Capital R. समझ गए ना? तो इसका, इसका जो लिमिट्स है it would be from 0 to capital R. I guess ये तो बताने का जरूरत नहीं है। You will get 4 by 3 pi r cube. R square का इंटीग्रेशन कितना होता है? आर स्क्वायर का इंटीग्रेशन होता है आर क्यूब बाई 3, ठीक है। So from that you get the volume of the sphere. I hope you understood this. Okay, now the next case is, ये अभी हमने थर्ड केस देख लिया, थर्ड क्वेश्चन देख लिया, अभी fourth one is area of circle using double integration. Area of circle using double integration. Okay, now this is our circle. अब एक रेफरेंस लाइन ड्रॉ कर रहा हूं। Okay, I'm going to draw a reference line from the center. This is our reference line. ठीक है, जस्ट एक रेफरेंस है। अब इधर एक element, this is going to be tricky, देखना, आ, एक एलिमेंट ऐसा सिलेक्ट किया मैंने इस तरह से, एक सेकंड, आ, एक ऐसा एलिमेंट सिलेक्ट किया, ठीक है, जिस इज जस्ट मैं ड्रॉ करने वाला हूँ, आई विल कंप्लीट दिस। ये देखो, हाँ समझ गए, ये देखो ऐसा एलिमेंट सिलेक्ट किया मैंने, दिस वन, ऐसा element, this is the element, okay, this is the element. Now इसका जो, अ, पोजीशंस वगैरह बता देता हूँ। लेट्स से दैट कि ये जो एंगल है इट इज थीटा एंड इसका जो एंगुलर थिकनेस है वो है डी थीटा, ठीक है। एंड इसका जो रेडियस है, इसका जो पोजीशन है, इसको ले लेते हैं आर, एंड इसका जो थिकनेस है, दिस पर्टिकुलर थिकनेस, उसको ले लेते हैं D R. I hope you understood this. ये आर दूरी पे जाके, एक सेकंड, I will represent this better. ये आर है एंड ये थीटा है, ठीक है। तो ये देखो, this is our element, okay. Now इस एलिमेंट का जो एरिया है, इस एलिमेंट का एरिया जो है उसको ले लेता हूँ डी ए, ओके, इसको ले लेता हूँ डी ए। तो I am going to draw this element separately just so that you understand what's going on. ये देखो इस तरह से थोड़ा सा छोटा बना देता हूँ, I will get a clearer idea from that. Okay, now, uh, ये ऐसा अपना एलिमेंट हुआ, ठीक है। You can assume almost a rectangle, ठीक है, this is almost a rectangle, ठीक है। There would of course be a slight error, but that's fine. Now if you look at this कि इसका जो सेंटर से, आ, क्या बोलते हैं दूरी है वो आर है। मतलब कहने का मतलब क्या हुआ कि अगर मैं इधर से ऐसे लाइन खींच दूं, ये, सॉरी, इस तरह से, ठीक है। तो ये देखो कि ये एंगल कितना है, इट इज डी थीटा, ठीक है। ये एंगल कितना है, डी थीटा। अगर ये एंगल डी थीटा है और ये जो लेंथ है वो आर है, ठीक है, if this is R and ये डी थीटा है, तो this, what would be this thickness, this thickness, या this length is going to be r d theta, r d theta, या फिर सिंप्लीफाई करके मैं डी एल लिख देता हूँ, I increase the steps, okay. And ये जो लेंथ है, ये जो दिस पर्टिकुलर लेंथ है, वो कितना रहेगा? This is dr. Okay, that is dr. I have already shown you that कि this is dr. ठीक है, तो इसका जो एरिया रहेगा almost rectangle, I told you that this is almost a rectangle, तो इसका एरिया क्या रहेगा? Area dA is going to be equal to what is the thickness into breadth into length into breadth लिख सकता हूँ। लेंथ कितना है इसका? dl एंड थिकनेस कितना है इसका? Dr. ओके, लेंथ कितना है? Dl है एंड थिकनेस कितना है उसका? Dr है। Dl into dr हो जाएगा। आई गेस ये पार्ट समझ में आ गया होगा। Now what is dl here? If you look at it, dl by r is simply d theta. तो इधर से अपने को dl मिल गया, it is r d theta. तो इसको इधर सब्स्टिट्यूट कर देता हूँ। I'll just, uh, draw partition here. तो इसको यहाँ पे सब्स्टिट्यूट का कर, कर दो, तो dA देखो क्या आ जाएगा, dA is going to be equal to r d theta into dr. मैं इसको स्लाइट रीअरेंजमेंट कर रहा हूँ, देखो इसको स्लाइटली रीअरेंज कर रहा हूँ, देखो रीअरेंजमेंट कैसे है, d theta into r d r, ठीक है, ऐसे आर को एक साथ ले लिया, डी थीटा को एक साथ ले लिया। अब you know the total area, what would the total area be? Total area क्या हो जाएगा? Total area, total area A, अब that is going to be integral dA, okay, वो तो of course integral dA, but dA itself has two variable. देखो टू डी मतलब दो डिफरेंट, टू डिफरेंशियल एलिमेंट्स, एक डी थीटा है, एक dr है, दिख रहा है? तो यहाँ पे कैसा इंटीग्रेशन होगा? डबल इंटीग्रेशन होगा, डी थीटा और आर डी आर का। ओके ना, तो दो चीजों का इंटीग्रेशन हो रहा है, एक थीटा के टर्म्स में और एक आर के टर्म्स में, ठीक है। तो दोनों के बारे में बात करते हैं कि आर का लिमिट कहाँ से कहाँ होगा और डी थीटा का लिमिट कहाँ से कहाँ होगा। तो देख सकते हो कि डी थीटा का जो लिमिट है, थीटा का जो लिमिट है, सॉरी थीटा का जो लिमिट है वो किधर से किधर होगा। देखो theta, if you want this element completely घुमाना इसको, ठीक है, पूरे सर्कल में घुमाना, तो ये थीटा देखो कहाँ से कहाँ वेरी होगा, जीरो से लेके टू पाई तक, जीरो से टू पाई घूमेगा, समझ में आ रहा है? एंड जो स्मॉल are है वो स्मॉल are कहाँ से कहाँ वेरी करेगा, small r of course vary करेगा कहाँ से कहाँ, from zero to capital R, क्योंकि radius of this particular circle is capital R, ठीक है। तो इसका जो लिमिट है, लिमिट देखो, थीटा का लिमिट कहाँ से कहाँ होगा, जीरो से टू पाई, एंड are का जो लिमिट है that will be from zero to R. This is how you represent double integration. ना एक एक करके इंटीग्रेट करो, ठीक है। तो I will show you how to integrate this, quite simple actually. इसका जो इंटीग्रेशन होगा, ये देखो, a is equal to zero to R, ये देखो इसके अंदर ये इंटीग्रेशन आ गया, d theta from zero to two pi, और बाहर क्या आ गया आर डी आर, ठीक है। तो ये इंटीग्रेशन देखो क्या आ जाएगा, this would be zero to two pi would be two pi ना, तो ये क्या हो गया जीरो टू आर, ये two pi r d r, and I know I guess you know how to do this. तो टू पाई जो है, टू पाई बाहर आ गया and two pi integral r d r from zero to R, ये तो आर स्क्वायर बाई टू हो जाएगा, तो इधर से अपने को एरिया मिल गया पाई आर स्क्वायर। ये जस्ट एक्स्ट्रा मैंने बता दिया है, आ, मैं एक्स्ट्रा है, ठीक है, ये मैंने एक्स्ट्रा चीज बता दिया है। समझ आया तो अच्छी बात है, नहीं समझ आया तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये बहुत ही रेयरली यूज होगा फिजिक्स में, एटलीस्ट इलेवन ट्वेल्थ फिजिक्स में। ये बस एक एग्जाम्पल के तौर पे मैंने बता दिया, जिसको समझ में आया अच्छी बात है, जिसको नहीं समझ में को डोंट वरी, इसका वीडियो डालूँगा तो उसमें देख सकते हो। Okay, I hope you understood this. Okay, now let's understand the concept of average. Sorry, हाँ, average of a function. अब what exactly do you mean by average? Let's say you have some values x1, x2, x3 and so on till xn, है ना? There are n terms. कितने terms हैं? N terms. Now अगर मैं n terms का एवरेज पूछूँ तो एवरेज x को हम लोग दो तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। Some books use X A V and some books use this symbol, ठीक है, दैट्स योर चॉइस, जो भी यूज करना कर सकते हैं। तो let's me, let me use this symbol, ये जो ब्रैकेट डबल ब्रैकेट वाला जो है। तो एक्स एवरेज कैसे डिफाइंड है तुमने पढ़ा है, what do you do here, तुम सारे वैल्यूज को ऐड कर दोगे, you will add them x one plus x two plus and so on till x n divided by the total number. Okay, this is how you find the average, right? तो इसको रिप्रेजेंट कैसे कर सकते हैं? I can represent it like this, x is equal to x, oh, sorry, average of x is equal to sigma xi by n. इसी तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है। I guess ये तो सबको मालूम ही है, है ना? Now let's take an example. एक एग्जांपल लेता हूं। मान लो कि कुछ वैल्यूज जो है वो कॉमन है, ठीक है, some of the values are common for all. जैसे एक एग्जांपल देता हूं कि मान लो कि तुमने एक टेस्ट, मैंने एक टेस्ट कंडक्ट किया और इस टेस्ट में क्या बोलते हैं, there were ten students, ten students, ten students, uh, let me number them, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. Okay, so there were 10 students who attempted the exam. Now ये लोग क्या किया ना, ये लोग कॉपी किया एग्जाम में। तो जब ये लोग कॉपी किया एग्जाम में तो ये चार ने कॉपी किया, इन तीनों ने कॉपी किया, इन दोनों ने कॉपी किया, एंड टेंथ नंबर जो था वो थोड़ा ये था, क्या बोलते हैं, सत्यवादी था, इसलिए उसने कुछ नहीं कॉपी किया, ठीक है। तो let's say कि आफ्टर the test इनका चेकिंग होने के बाद, क्योंकि 1 2 3 4 ने सबने कॉपी किया एक साथ, तो इन सबका मार्क्स आया let's say 70, total इनका मार्क्स आ गया 70 मार्क्स। ओके, इन तीनों ने साथ में कॉपी किया, इनका मार्क्स आया 60, ऑलराइट, एंड uh, इन दोनों ने कॉपी किया साथ में, let's say कि इनका मार्क्स आया 50, एंड uh, इस अकेले जन ने, ये बहुत इंटेलिजेंट था, थोड़ा खड़ूस भी था, नहीं बताया किसी को उसने, तो इसको मार्क्स मिला 90। ऑलराइट, now अब इस क्लास का एवरेज कैसे निकालेंगे? How do you calculate the average? तो क्लास एवरेज, क्लास एवरेज निकालने के लिए तुम क्या करोगे, देखो 70 लिखोगे कैसे, देखना, मैं just I am just so that you understand this idea, तो मैं उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ। 70 प्लस 70 प्लस 70 प्लस 70, ये चार जन का हुआ, प्लस ये तीनों का क्या होगा, 60 प्लस 60, सॉरी प्लस 60, ये तीन दिन का हुआ, प्लस 50 प्लस 50, ये दो जन का हुआ, प्लस 90 डिवाइडेड बाय कितने लोग थे, 10। ऐसा कर रहा हूं मैं। नाउ इसको दूसरे तरीके से कैसे रिप्रेजेंट कर सकता था, ध्यान से सुनना। इसका क्लास एवरेज देखो कैसे लिखूंगा, class average क्लास एवरेज मैं लिख सकता था seventy into four, seventy into four plus sixty into three plus fifty into two plus ninety into one, ninety into one लिखा, डिवाइडेड बाय टेन। अब अगर तुम देखो इंडिविजुअली मैंने किन चीजों को ऐड किया है, एक एक ब्रैकेट के अंदर क्या है वो देखो, marks multiplied by number of students, marks multiplied by number of students, ठीक है। तो इसका देखो कैसे, इसको, इस चीज को समझना मैं कैसे लिख सकता हूँ। Class average, class average can be written as summation of marks into summation of marks into number of students divided by total number of students, है कि नहीं? ऐसे I hope you understood this part. क्या इतना पार्ट क्लियर है तुम्हें? ओके, तो इसमें देखो ये क्या है, ये, ये हुआ इसका मार्क्स और ये नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है, इस तरह से ये यहाँ पे इस केस में ये रहा मार्क्स, ये number of students, like that. What exactly I am trying to tell you is class average is the summation of marks into number of students who scored that marks divided by the total number of students. Okay, I hope you understand, uh, understood this part. Okay, I'm going to use a good example to teach you this. ठीक है, एक प्रा-, काफी प्रैक्टिकल सा एग्जांपल है, अ, मतलब फिजिक्स में यूज किया जाता है ये वाला example. So let's say you have a gas chamber, ठीक है, एक गैस चेंबर है, this is a gas container, and in this gas container there are many particles. तुम तो देख सकते हो कि बहुत सारे पार्टिकल्स होंगे इसमें, ठीक है। एंड लेट्स से कि एक ही टाइप का गैस है, जस्ट फॉर सिंप्लिसिटी एक ही टाइप का गैस है ना। अब इनके टेम्परेचर के हिसाब से ये गैसेस मूव करेंगे। अगर मान लो बहुत हाई टेम्परेचर है, these guys will run around like anything, बहुत फास्ट रहेंगे। And if the temperature is quite low तो ये टेम-, ये धीरे-धीरे मूव करेंगे। तो लेट्स से कि कुछ ऐसे पार्टिकल्स आपका मतलब अलग-अलग वेलोसिटीज है, इस तरह से कोई ऐसे जा रहा है, कोई ऐसे जा रहा है, कोई ऐसे जा रहा है, ठीक है, अलग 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 वेलोसिटीज है। तो अब इसका एवरेज वेलोसिटी कैसे निकालूं? How do you calculate the average velocity या just average speed? How do I calculate the average speed of gas particles? Average speed of gas particles calculate करने के लिए क्या लिखूंगा देखो, v average, I'll write it like this, v average would be sum of velocities of each by total number of particles. सारे पार्टिकल्स के वेलोसिटी को ऐड करेंगे multiplied by total number of particles, ठीक है। So that is the idea. अब देखो, here's the thing, ऐसा हो सकता है, इनफैक्ट ऐसा होता है कि कुछ गैस पार्टिकल्स के पास सेम वेलोसिटीज हो, ठीक है, कुछ गैस पार्टिकल्स के पास सेम वेलोसिटीज हो, ठीक है। तो इसको देखो क्या लिख सकता हूं, ये इस लॉजिक से देख रहे हो कि आ, मतलब अब इसके हिसाब से क्या होगा, same velocity multiplied by number of particles who have that velocity, ठीक है। तो इसके हिसाब से देखो मैं क्या लिखूंगा, summation of velocity multiplied by number of particles having same velocity whole divided by total number, ठीक है, ऐसे लिख सकता हूं। तो I'll go, I'm going to generalize this. ये कैसे लिख दूंगा, this is equal to, I'll write V into small n by, अब देखो टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स मतलब क्या हो गया, it is simply sigma n ना, कितने पार्टिकल्स है उसके, ये नंबर देखो इधर से देखो, मैं ये कर, what is 4 plus 3 plus 2 plus 1, that is 10. 4 plus 3 plus 2 plus 1 is 10, दिख रहा है। उसी तरह से यहाँ पे अगर इंडिविजुअल n को ऐड करूंगा तो I get total number ना। इफ आई ऐड इंडिविजुअल जो जो वैल्यूज है उनको ऐड करूंगा, जो टोटल नंबर ऑफ जिनके पास सेम वेलोसिटी है उनको ऐड करूंगा तो मुझे टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स मिलेगा। तो देखो मैंने इसको ऐसा लिख दिया, समझ गए? I hope you understood this part. Now here's the thing, अगर ये इनके वेलोसिटीज जो है, these velocities are going to be very very okay. Have you understood this till now? इधर तक जो मैंने पढ़ाया ये पार्ट समझ में आया क्या? Now here there are large number of particles with a large range of speeds. अलग अलग स्पीड्स होंगे ना उसके, बहुत सारे होगा। एक का मान लो ten raise to five metre per second, दूसरे का one point zero one into ten raise to five होगा, किसी का one point zero two three into ten raise to five, ऐसे बहुत सारे अलग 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 रेंजेस होंगे। तो to account for that what we need to do is, it is very difficult to count this n, ये n के टर्म्स में करना थोड़ा मुश्किल होगा। तो to do that what we do here is कि so I will write, so n को रिप्लेस कर देंगे dn से। dn, what is dn? It is a very small number of particles. ठीक है, very small number of particles. Now you don't get confused, very small number मान लो आप पूछोगे कि आ, सर क्या दो, टू या थ्री पार्टिकल्स या टेन पार्टिकल्स अगर बोलूंगा तो ten is not a small number, but it is a very small number as compared to the total number of particles here. If you look at the total number of particles in a gas, वो तो मोल्स में होता है, मोल मतलब एवोगैड्रो नंबर होता है, that's a very huge number. उस नंबर के हिसाब से दस पार्टिकल, बीस पार्टिकल, सौ पार्टिकल सब छोटे होंगे, ठीक है। तो that is a very small number of particles. तो because of this what's going to happen, इसके वजह से देखो क्या करना पड़ेगा मुझे। ये जो एवरेज है, समझना इस चीज को, when I write the average, तो एवरेज देखो क्या हो जाएगा। Average is going to be, ये summation sigma now becomes what? Summation sigma becomes integral, integral v तो v है, ये वेलोसिटी कितने पार्टिकल्स के पास है, dn particles के पास है, divided by total number of particles मतलब इंटीग्रल dn या फिर integral v dn by total number of particles. ठीक है, ये आगे हम लोग काइनेटिक थियरी ऑफ गैसेस करके चैप्टर है उसमें पढ़ेंगे इसके बारे में। ठीक है, तो average velocity, average speed of a gas बोलूंगा तो तुमको मालूम होना चाहिए कि ये क्या है करके। Okay, I hope you understood this particular part. किसी को डाउट इसमें? ऑल राइट, तो यूजिंग दिस लॉजिक देखो अभी इसके बेसिस पे मैं क्या लिखूंगा, देखो एवरेज स्पीड कितना आया, v is equal to integral v dn by integral dn, है ना। तो इसके एनालॉजी से to generalize this, generalizing for a given function, f of x. तो एवरेज ऑफ अ फंक्शन, ठीक है, average of a function f of x within the limits x1 to x2 will be, देखना I'll write it like this, f of x का average would be integral f of x dx from x1 to x2 divided by integral, sorry, integral dx from x1 to x2, ठीक है। And if you look at the numer-, denominator, denominator integral dx is simply x2 minus x1, ठीक है। तो I'll write it like this, integral f of x dx from x1 to x2 by x2 minus x1, or you can also write it like this, integral f of x dx from x1 to x2 by delta x. This is the formula for average of a function. ठीक है, इन तीनों में से जो मर्जी यूज करना करो, डिपेंड्स ऑन द सिचुएशन, ठीक है। So I hope you have understood this concept.